हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। दोस्तों आपको बता दें कि पर्यावरण की हमारी चौथी क्लास है। इसके पहले हमने तीन क्लासें चला दी हैं। अगर अगर आपने पिछली क्लासें नहीं देखी हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट पे जाएंगे, वहां पे आपको EVS या पर्यावरण के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगा, वहां जा कर के आप पूरी क्लास देख लीजिए। और एक चीज़ बता दें, आपके लिए हमने स्पेशल ओजोन परत की वीडियो बनाई है, ओजोन गैस के बारे में वीडियो बनाई है दोस्तों, उससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। अगर आपने नहीं देखा तो उसे जरूर देख लीजिएगा, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है, उसे जरूर देखिएगा क्योंकि आपके टेट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हम जल्द ही एक टाइगर के बारे में दोस्तों वीडियो बनाने वाले हैं कि टाइगर से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, टाइगर रिजर्व हो गए या फिर टाइगर परियोजना हो गई, जो भी चलते हैं उनके बारे में वीडियो बनाने वाले दोस्तों। और आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जैसे एक हज़ार सब्सक्राइबर होते हैं जैसे हम उस पर भी वीडियो आपके लिए लाना शुरू कर देंगे, क्योंकि उस पर हमें हिंदी एक शुरू से लेकर अंत तक पढ़ाना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पच्चीस क्वेश्चन। देखिए आज हम छिहत्तर से लेकर के सौ तक देखने वाले हैं। देखिए पहला क्वेश्चन का है, देश की पहली ई कचरा वेंडिंग मशीन कहाँ लगाई गई दोस्तों? तो कहाँ लगाई गई है? कनाट प्लेस। कहाँ पड़ता है दोस्तों? दिल्ली में। कब लगाई गई थी? अप्रैल 2017 में। तो याद रखेंगे देश की पहली ई कचरा वेंडिंग मशीन कहाँ लगाई गई? तो कनाट प्लेस में दोस्तों। दिल्ली का बहुत ही महंगा इलाका है दोस्तों कनाट प्लेस, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। तो ये हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? कनाट प्लेस। चलिए अगला क्वेश्चन है, देश का वह पहला शहर जो पूरी तरह से प्लास्टिक कचरे से मुक्त शहर बना है दोस्तों, तो कौन है? तो कन्नूर है। कौन सा दोस्तों? कन्नूर शहर है, जो कि कहाँ पड़ता है? केरल में दोस्तों। और केरल के बारे में आप लोगों को पता होगा कि साक्षरता के मामले में सबसे प्रथम स्थान रखता है कौन सा? केरल राज्य, ठीक है। तो याद रखेंगे केरल साइलेंट वैली, ठीक है। तो ये चीजें भी याद रखेंगे केरल से संबंधित। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारत में पहले फ्लोटिंग प्राथमिक स्कूल की शुरुआत कहाँ की गई दोस्तों? तो कहाँ पर की गई है पहले फ्लोटिंग प्राथमिक स्कूल की शुरुआत? तो कहाँ पर? मणिपुर के लोकटक झील पर। कहाँ दोस्तों? मणिपुर के लोकटक झील पर दोस्तों पहली फ्लोटिंग प्राथमिक स्कूल की शुरुआत की गई है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारत का प्रथम हरित रेल गलियारा कौन सा है? तो भारत का जो प्रथम हरित रेल गलियारा कौन सा है? तो रामेश्वरम से लेकर के मन मादुरे तक दोस्तों, ठीक। तो हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? रामेश्वरम से मन मादुरे तक। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, कि भारतीय वन्य जीव संस्थान के संरक्षण में देश के पहले बाघ विश्राम गृह का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो देश के पहले बाघ विश्राम गृह का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो देहरादून में। दोस्तों इसको दून कर लेना, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। तो देहरादून और कहाँ पड़ता है? तो उत्तराखंड में पड़ता है। कहाँ दोस्तों? उत्तराखंड में पड़ता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित जंगल सफारी नंदनवन जंगल का लोकार्पण कहाँ किया गया है? तो याद रखें क्या नाम है, नंदनवन। ठीक, तो कहाँ किया गया है इसका लोकार्पण? तो रायपुर छत्तीसगढ़ में दोस्तों। ठीक है, नया रायपुर छत्तीसगढ़ में, जो कि एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित जंगल सफारी है दोस्तों। ठीक है, तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, 28 जुलाई 2017 को किसे दुनिया की पहली ग्रीन मेट्रो प्रणाली घोषित किया गया दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए किसे घोषित किया गया है, तो दिल्ली मेट्रो को दोस्तों। ठीक है, और दिल्ली के जो सीएम है दोस्तों कौन है? अरविंद केजरीवाल। और आपको पता है दिल्ली का है केंद्र शासित प्रदेश है, इसलिए यहाँ पर राज्यपाल नहीं होंगे, उपराज्यपाल होंगे। और उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल दोस्तों। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र के जैविक घटकों में कौन उत्पादक घटक है दोस्तों? तो कौन उत्पादक घटक होते हैं जो उत्पादक करते हैं दोस्तों? तो आपको पता है कि हरे पेड़ पौधे ही क्या हैं, प्राथमिक उत्पादक हैं दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, ये किस आंदोलन का दोस्तों नारा था? तो किसका था? चिपको आंदोलन दोस्तों, आपको पता होगा कहाँ चलाया गया था, उत्तराखंड से। ठीक दोस्तों, तो चिपको आंदोलन का ये क्या था, मेन स्लोगन था दोस्तों। ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन करता है वो क्या कहलाती है दोस्तों? तो क्या कहलाती है? देखिए जो प्राणी होते हैं दोस्तों जिसपे क्या होती है, देखिए प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन करता है दोस्तों क्या होता है, वहन क्षमता, क्योंकि उसी क्षमता के तहत जिसको वो वहन कर सकती है दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं, वहन क्षमता। चलिए अगला है, दो या दो या अधिक जीवों के अंतर संबंध से में एक जीव को तो लाभ तो होता है किंतु किसी दूसरे जीव को हानि नहीं होती दोस्तों, इस संबंध को क्या कहते हैं, सहभोजिता। दोस्तों आपको पता होगा कि कोई कोई होते हैं जो एक दूसरे साथ मिल के रहते हैं, कोई जीव होते हैं कवक के साथ इस तरीके से होते हैं, तो उसे क्या बोलते हैं हम, सहभोजिता दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, किसी स्थान पर अंतरराष्ट्रीय, किस स्थान पर अंतरराष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचक केंद्र स्थापित किया गया दोस्तों? कहां पर? ओस्लो में दोस्तों। कहां पर? ओस्लो में दोस्तों अंतरराष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र स्थापित किया गया है। ठीक है, तो याद रख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, स्क्लेरोफाइट्स शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है दोस्तों? तो किसके लिए करते हैं? तो झाड़ी पौधों के लिए दोस्तों किसका प्रयोग करते हैं? स्क्लेरोफाइट्स का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब देखिए बालिकोभित्त किसको बोलते हैं दोस्तों? तो बालिकोभित्त किस स्थान पर उगने वाले पौधे होते हैं दोस्तों? जो बजरी और रेत पर उगते हैं उनको क्या बोलते हैं? बालुकोद्भित्त, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों। इसी प्रकार के देखिए जीरोफाइट्स हो गए, मरुस्थली, तो इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावनाएं हैं। अगला दोस्तों देखिए, इसे बेकार तथा सख्त भूमि में उगने वाले पौधों क्या कहते हैं? तो करसोफाइट्स बोलते हैं। क्या दोस्तों? करसोफाइट्स, जो बेकार और सख्त भूमि, बहुत ही सख्त भूमि में पौधे उग जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? करसोफाइट्स बोलते हैं। चलिए अगला है, किस प्रकार के पिरामिड द्वारा विभिन्न पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता का बोध होता है दोस्तों? तो किसके द्वारा होता है? ऊर्जा पिरामिड द्वारा दोस्तों। किससे? ऊर्जा पिरामिड द्वारा होता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता को प्रभावित तथा नियंत्रित करने वाले कारकों को सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है। तो क्या सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है इनको नियंत्रित करने वाले में? तो सौरिक विकिरण दोस्तों, जो सौर ऊर्जा होती है उसकी जरूरत सबसे ज्यादा पड़ती है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, तिरानबे, मृदा में उपस्थित कुछ जल की मात्रा को क्या कहा जाता है? कुल जल की मात्रा, जो दोस्तों मृदा में जो जल होती है उसके कुल जल की मात्रा को हम क्या बोलते हैं? तो होलार्ड बोलते हैं। क्या वो दोस्तों? होलार्ड बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि अधिक वर्षा वाले उष्ण क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है, अतः वहां किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो कैसे वन पाए जाते हैं वहां पे? तो सदा हरित वन पाए जाते हैं, जो हमेशा क्या होते हैं? हरे भरे होते हैं। क्यों दोस्तों? क्योंकि वहां पे वर्षा जो है भरपूर मात्रा में मिलती है, जिससे पौधे क्या करते हैं, अपने आप को बहुत ही ज्यादा प्रसारित करते हैं और हमेशा के हमेशा क्या होते हैं, वो हमेशा हरे भरे रहते हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखेंगे। अगला है, उन क्षेत्रों में जहां ग्रीष्म में भारी परंतु शरद ऋतु में कम वर्षा होती है वहां किस प्रकार के वन मिलते हैं दोस्तों? देखिए जहां पर ग्रीष्म में भारी और शरद ऋतु में बहुत कम वर्षा होती है, देखिए मतलब कि यहाँ पे वर्षा एक समय अधिक होती है, एक समय कम होती है, तो वहां किस प्रकार के वन पाए जाते हैं दोस्तों? तो वहां पे घास वन पाए जाते हैं। छोटी छोटी घासें होती है दोस्तों, घासें होती हैं, घासों में क्या होता है, भेड़ पालन बहुत अच्छे से होता है, तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो वहां पे घास वन पाए जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफानों व आंधियों का होना पाया जाता है दोस्तों, कौन सा मंडल होता है? तो सबसे निचला मंडल कौन सा होता है? क्षोभ मंडल दोस्तों, ठीक है। अब देखिए जो रेडियो तरंगे हैं, क्वेश्चन पूछ रहा है रेडियो तरंगे कहाँ पाए जाती हैं, तो किसमें पाई जाती हैं? आयन मंडल में, ठीक है दोस्तों। और देखिए आप समताप मंडल में क्या आपकी तो आपकी ओजोन परत जो है समताप मंडल पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो याद रख लेंगे। और वैसे ओजोन परत की हमने एक सेपरेट वीडियो बनाई, आप अगर आपने नहीं देखा तो उसे जरूर देखिएगा, उससे बहुत ही कुछ आपको मिलने वाला है। अगला है, वे मृदाएं जिनमें विभिन्न पोषक विलयकों की इष्टतम सांद्रता पाई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? सुपोषी। क्या दोस्तों? सुपोषी कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसी परितंत्र में होते हैं दोस्तों, तो किसी परितंत्र में क्या होते हैं दोस्तों? तो आपको बता दें उस परितंत्र में जैविक तथा अजैविक दोनों प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं। बिना जैविक के और या फिर बिना अजैविक के कोई भी चीज़ संभव नहीं है दोस्तों। तो, तो किसी परितंत्र में दोनों चीज़ों की आवश्यकता होगी, जैविक और अजैविक दोनों घटकों की, दोनों पदार्थों की। अगला है, जैव मंडल में एक ही जात की जनसंख्या को क्या कहते हैं दोस्तों? तो उसे हम जनसंख्या कहते हैं। याद रखेंगे, जैसे मान लिया केवल मनुष्य मनुष्य रह रहे हैं तो उसको क्या बोलते हैं? जनसंख्या बोलते हैं कि मनुष्य की जनसंख्या इतनी है, ठीक है। तो जन मतलब लोगों की संख्या मतलब गिनती, ठीक। तो ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को क्या कहते हैं? तो क्या बोलते हैं दोस्तों? इकोटोन बोलते हैं। क्या दोस्तों? दो दो पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को क्या बोलते हैं? इकोटोन बोला है दोस्तों। और ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार की हम क्लास आपके लिए रेगुलर लेकर आते रहेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन जरूर प्रेस करना, क्योंकि देखिए आठ बजे के बाद एक क्लास आपकी ऐसे ऑफलाइन हम अपलोड कर दिया करेंगे और रेगुलर आपको क्लास मिलती रहेगी। जिस दिन आपका छूट जाए आप हमारे प्लेलिस्ट में जा करके वहाँ पर आपको मिल जाएगा पर्यावरण के नाम से, EVS पर्यावरण के नाम से आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां जा करके आप देख सकते हैं। और देखिए आठ बजे वाली क्लास आप जरूर लिया करिए हिंदी की, क्योंकि उसमें भी हम Top 20 question करते हैं और सभी ऑप्शंस को हम क्या करते हैं पूरा एक्सप्लेन कर देते हैं, जिससे आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उस पर हम क्या करने वाले हैं, संपूर्ण हिंदी क्लास चलाने वाले हैं, जिससे कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्व मिलने वाला है। थैंक यू, धन्यवाद।